हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Teach with Krishna में। दोस्तों आज की इस वीडियो में देखेंगे competitive exam में पूछे जाने वाले कुछ हिस्ट्री के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। तो दोस्तों देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। अकबर के बचपन का नाम क्या था? अकबर के बचपन का नाम क्या था? तो इसका आंसर होगा बदरुद्दीन। तो अकबर के बचपन का नाम क्या था? बदरुद्दीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अकबर का जन्म कब हुआ था? अकबर का जन्म कब हुआ था? तो इसका आंसर होगा पंद्रह अक्टूबर पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी को। पंद्रह अक्टूबर पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंबई से थाने के बीच चौ चौंतीस किलोमीटर की दूरी में प्रथम रेलगाड़ी कब चलाई गई थी? मुंबई से थाने के बीच चौंतीस किलोमीटर की दूरी में प्रथम रेलगाड़ी कब चलाई गई थी? तो इसका आंसर होगा सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अकबर ने एक नया कैलेंडर, अकबर ने अकबर ने एक नया कैलेंडर इलाही संवत कब शुरू किया? अकबर ने एक नया कैलेंडर इलाही संवत कब शुरू किया? तो इसका आंसर होगा पंद्रह सौ तिरपन ईस्वी में। पंद्रह सौ तिरपन ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। किसने जजिया कर को समाप्त कर दिया था? किसने जजिया कर को समाप्त कर दिया था? इसका आंसर होगा अकबर ने। अकबर ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। मीर जाफर की मृत्यु कब हुई थी? मीर जाफर की मृत्यु कब हुई थी? तो इसका आंसर होगा पाँच जनवरी सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को। पाँच जनवरी सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। बक्सर का युद्ध कब हुआ था? बक्सर का युद्ध कब हुआ था? तो इसका आंसर होगा बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी को। बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी को। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। पेरिस की संधि कब हुई थी? पेरिस की संधि कब हुई थी? इसका आंसर होगा सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में। सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। पलासी का क्या है? पलासी का युद्ध कब हुआ था? पलासी का युद्ध कब हुआ था? तो इसका आंसर होगा तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी को। तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। भारत में फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? भारत में फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? इसका आंसर होगा सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में। सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। भारत आने वाला दूसरा पुर्तगाली कौन था? भारत आने वाला दूसरा पुर्तगाली कौन था? इसका आंसर होगा Pedro Alvares Cabral. Pedro Alvares Cabral ने दूसरा पुर्तगाली था जो भारत में आया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। मुंबई नगर की स्थापना किसने की थी? मुंबई नगर की स्थापना किसने की थी? इसका आंसर होगा गवर्नर गोराल्ड ओंगियार ने। गवर्नर गोराल्ड ओंगियार ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो इसका आंसर होगा 31 दिसंबर 1600 ईस्वी को, 31 दिसंबर 1600 ईस्वी को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने अपनी प्रथम व्यापारिक कोठी अंग्रेजों ने अपनी प्रथम व्यापारिक कोठी सूरत में कब खोली थी? अंग्रेजों ने अपने अपनी प्रथम व्यापारिक कोठी सूरत में कब खोली थी? तो इसका आंसर होगा 1608 ईस्वी में, 1608 ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। भारत में प्रथम 10 ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? भारत में प्रथम 10 ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो इसका आंसर होगा 1602 ईस्वी में, 1602 ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। भारत में प्रथम प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में गोवा में किसने की थी? भारत में प्रथम प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में गोवा में किसने की थी? तो इसका आंसर होगा पुर्तगालियों ने, पुर्तगालियों ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। पानीपत का तृतीय युद्ध कब हुआ था? पानीपत का तृतीय युद्ध कब हुआ था? इसका आंसर होगा सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में, सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। शिवाजी का जन्म कब हुआ था? शिवाजी का जन्म कब और कहाँ हुआ था? शिवाजी का जन्म कब और कहाँ हुआ था? इसका आंसर होगा 6 अप्रैल सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी को, 6 अप्रैल सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी को शिवनेर दुर्ग में, 6 अप्रैल सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी को शिवनेर दुर्ग में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। दिल्ली के प्रसिद्ध जामा मस्जिद, दिल्ली के प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण शाहजहां ने कब करवाया था? तो इसका आंसर होगा 1648 ईस्वी में, 1648 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यानी लास्ट क्वेश्चन, शाहजहां के दरबार के प्रमुख चित्रकार कौन थे? शाहजहां के दरबार के प्रमुख चित्रकार कौन थे? तो इसका आंसर होगा मुहम्मद फ़कीर, मोहम्मद फ़कीर एवं मीर कासिम, मोहम्मद फ़कीर एवं मीर कासिम प्रमुख चित्रकार थे शाहजहां के दरबार के। दोस्तों आई होप यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो please do like, subscribe and share. तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।